गुड मॉर्निंग बेटा। गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग बाबू। क्या वो अपनी कार देख रही हो आप? यहीं पे ही है, मम्मा ने कहीं पे भी नहीं रखी, आपके साथ ही सो रही थी आपकी। पी करोगे? पी पोटी। चले पी करके आएंगे अपन। नहीं करना अभी, ठीक है। मम्मा को बता देना जब आपको लगे। ओके, बहुत टाइम हो गया आपको पी किए हुए, पूरी रात हो गई। क्या ब्रश भी करनी है? ओके।
जगने के बाद में सबसे पहले मैं इसे जो देती हूँ वो है हल्का गुनगुना पानी। पानी पीने के बाद में मैं इसे पी एंड पोटी के लिए लेके जाती हूँ। मोस्टली ये पी एंड पोटी एक साथ कर लेता है, कभी-कभी ये दूध पीने के बाद में भी पोटी करते हैं। अब ये दूध पी रहा है, पी एंड पोटी करके आ चुका है। 8:30 या 8:40 तक इसका मिल्क फिनिश हो जाता है। उसके बाद में मैं इसे थोड़ी देर तक बेड पे ही रखती हूँ क्योंकि सुबह सुबह सर्दी होती है, बाहर मैं इसे नहीं जाने देती। तो मैं इसे काउंटिंग एंड शेप वाले ये जो टॉयज लेके आई थी मैं इसे दे देती हूँ और ये मोस्ट ऑफ टाइम अपना इनके साथ अच्छे से स्पेंड करता है।
ग्रीन ट्रायंगल, हाँ ग्रीन है, पिंक, ग्रीन, हाँ हाँ सर्कल, ग्रीन, हाँ ग्रीन है। हम्म, तो चलिए ब्रश करने साहब। ब्रश क्या हो गया आपका? टाइम हो गया ब्रश करने का? टाइम हो गया ब्रश का। ऐसे करोगे यहाँ पे? मम्मा के आप कर दोगे? मम्मा से करवा लोगे आप? यहाँ करेगा बेटा। आ, आ, बचाओ। आ, देख लो, ब्रश करो आप फिर मम्मा है ना। हम्म, थू करो, थू ऐसे करो, अपने आप ब्रश करके दिखाओ। हाँ अब अब करके दिखाओ, बस हो गया। मम्मा किधर है? इधर देखो कैमरे में कैसे करता है देखो। थू करो, बोल के बताओ जैसे भी करके आ रही है। क्या घर तोड़? और घर तोड़ के क्या करेगी ये? सफाई।
ओ गिरा दिया।
ओ घर टूट गया?
जब तक ये अपने पापा के साथ खेलता है मैं ब्रेकफास्ट और लंच की प्रिपरेशन साथ में कर लेती हूँ। और आज मैं ब्रेकफास्ट में बना रही हूँ पनीर कोइन डोसा, जिसे बनाने के लिए मैंने नॉर्मल डोसा वाला बैटर तैयार किया है सूजी एंड दही का। उसके अंदर मैं पनीर ऐड कर रही हूँ, one small size onion and coriander leaves. आप चाहो तो उसमें कोई और वेजीज ऐड कर सकते हो अगर आपको करना है, बट ये जब मुझे कुछ भी वेजीज नहीं होती और कुछ भी ऐड करने के लिए नहीं होता तब मैं क्विकली ये बनाती हूँ। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी हल्दी, ब्लैक पेपर। अभी सर्दी है तो ब्लैक पेपर बच्चों के लिए अच्छी होती है। नमक, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर। अभी मैंने इसे रेड चिली देना स्टार्ट कर दिया है कुछ टाइम से, क्योंकि थोड़ी थोड़ी मिर्ची इसको खाना चाहिए। इन सबको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अगर आपका बेबी एक साल से छोटा है तो आप उसी रेड चिली पाउडर और नमक को स्किप कर सकते हो। एंड ये आप सेवन मंथ से लेकर किसी भी बेबी को दे सकते हो, बड़ा हो या छोटा। ये बनते भी बहुत सॉफ्ट है एंड डाइजेस्ट भी हो जाते हैं, डाइजेशन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं होती बच्चों को। एंड अभी मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड किया है। कंसिस्टेंसी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा रख सकते हो, जिस कंसिस्टेंसी का आप बनाते हो। नॉर्मली मैं थोड़ा नॉर्मल कंसिस्टेंसी रखती हूँ, ना थिन रखती हूँ ना थिक रखती हूँ कि अच्छे से बन जाए सॉफ्ट सॉफ्ट ये। अब मैंने तवे पे घी लगाया है, आप ऑयल भी यूज में ले सकते हो, बट मैं यही बोलूँगी अगर आपका बच्चा छोटा है तो आप घी यूज में लीजिए, बच्चों के लिए घी हेल्दी होता है। और इस तरीके से छोटी छोटी साइज में मैंने इसे बना लिया। आप चाहो तो कॉइन वाली साइज छोटी और भी कर सकते हो इसे, बट मैंने थोड़ा बड़ा बड़ा बनाया है इसे। अभी मैं इसके ऊपर थोड़ा सा घी ऐड कर रही हूँ एंड इसे अच्छे से सिकने दूंगी। जब ये सिक जाएंगे तब मैं इसे पलट दूंगी इस तरीके से एंड बैक साइड से भी फिर मैं इसे सिकने दूंगी। आप इसे मीडियम फ्लेम पे ही सेकिए। क्या करते हैं कि अगर हम हाई फ्लेम पे सेकते हैं तो ये जल जाते हैं और हमको लगता है सिक गए, बट वो अच्छे से नहीं सिकते, सिर्फ लो फ्लेम पे ही सेकिए इन्हें। लो फ्लेम पे ही अच्छे से सिकते हैं। पनीर कॉइन डोसा बनकर रेडी है। साथ में मैंने इसको थोड़ा सा केचप रखा है और दो पीस आलमंड की एंड दो पीस मैंने कैश्यू रखे हैं। मैं इसे almond and cashew mostly morning में ही दे देती हूँ, ब्रेकफास्ट के साथ कभी-कभी रखती हूँ जब ये मॉर्निंग में नहीं लेता है। और मैंने इसे हल्के से घी में रोस्ट करके इसके ऊपर नमक एंड थोड़ा सा ब्लैक पेपर ऐड किया था। ये नहीं खाएगा मुझे पता है, ब्रेकफास्ट में इस तरीके से बहुत रेयरली खाता है, खा ले तो बहुत अच्छी बात है, बट मैं इसे इस तरीके से खिलाती हूँ। जब ये खेलता रहता है थोड़े थोड़े से पीस तोड़ तोड़ के इसे खिलाती रहती हूँ, वरना इसे पसंद नहीं है खुद से खाना तो ये अवॉइड करता है। बट मैं ट्राई करती हूँ दो काजू दो बादाम ही एटलीस्ट डे में खा ले, किसी भी फॉर्म में खा ले, अगर पाउडर या फिर जो चाहे जिस फॉर्म में। ब्रेकफास्ट के बाद में थोड़ी देर के लिए खेलता है और जब तक मैं किचन में सफाई कर रही होती हूँ या फिर लंच की तैयारी कर रही होती हूँ तो किचन के बाहर ही खेलता रहता है इस टाइम पे। एंड दस बजे तक इसका ब्रेकफास्ट फिनिश हो जाता है।
अभी टाइम हो रहा है एलेवन थर्टी और मैं इसे दे रही हूँ मिड मॉर्निंग स्नैक, जिसमें मैं आज इसे दे रही हूँ banana, apple and singara. Morning snack में मैं इसे फ्रूट्स देना ज़्यादा प्रीफर करती हूँ क्योंकि ये विंटर में बेस्ट टाइम होता है फ्रूट्स देने का और बच्चों को डे में एटलीस्ट आपको फ्रूट्स देने ही चाहिए। और अगर आप डे में दे रहे हो तो ज़्यादा अच्छा, इवनिंग में थोड़ा ठंड हो जाती तो मैं इसे डे में ही ट्राई करती हूँ कि सुबह सुबह मैं इसे फ्रूट्स दूँ। तो मैंने अभी इसे एप्पल दिया है, बनाना दिया है, सिंगाड़ा दिया है, जो भी सीजनल फ्रूट्स मेरे पास होते हैं मैं वही इसे दे देती हूँ। एंड अभी मैं इसे नहला के ले आई हूँ और इसे खुद से काम करने का बहुत ज़्यादा शौक है, हर काम खुद से करना पसंद करता है, चाहे कुछ भी हो। कभी-कभी तो इरिटेशन भी होती है पर कभी-कभी अच्छा भी लगता है। यहाँ पे अभी सर्दी और एक खुद से ही टाइम ले रहा है तो मुझे डर रहता है कि कहीं से सर्दी नहीं हो जाए। और अभी मैं इसे नहला के रेडी कर लूँगी। नहाने के बाद में मैं इसे थोड़ी देर के लिए छत पे ले जाती हूँ, वहाँ पे ये प्ले करता है। इससे क्या होता है, इसकी आउटडोर एक्टिविटीज भी हो जाती है, तो इसको भूख लगना स्टार्ट हो जाती है, जो खाना खाया होता है वो डाइजेस्ट हो जाता है। एंड सेकंड बेनिफिट ये भी है कि सनलाइट से इसे विटामिन डी मिलता है, जो बच्चों की बोन्स के लिए ज़रूरी होता है। एंड विंटर में धूप तो वैसे भी अच्छी होती है, नहाने के बाद में से थोड़ी गर्माहट आ जाती है बॉडी में जब ये खेलता है। एंड साइड में दीदी रहती है जो इसके साथ आ जाती है खेलने के लिए, तो दोनों साथ में बहुत देर तक खेलते हैं और रुद्र की बहुत अच्छी फिजिकल एक्सरसाइज हो जाती है। मैं आप लोगों को बता दूँ, Rudra completely potty and pee train है। ये मुझे बता देता है जब भी इसे पी आता है या फिर पोटी आती है। एंड अब ये कम्प्लीटली डायपर फ्री है, पोटी ट्रेन होने के साथ साथ ये पी ट्रेन भी है, ये सूसू भी मुझे बता देता है। अभी मैं नीचे आ गई और बना रही हूँ इसके लिए लंच। लंच की तैयारी मैं ऑलरेडी पहले कर चुकी होती हूँ, तो मुझे अभी ओनली फ्राई करना है। फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई में ऐड किया है घी, उसमें ऐड किया है मैंने जीरा। अब मैं ऐड कर रही हूँ ऑनियन। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ऑनियन लिया है, उसे हल्का सा रोस्ट होने दूँगी। अब मैं उसमें ऐड कर रही हूँ कैरेट, कैप्सिकम, शिमला मिर्च, बीन्स। यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ कैश्यू, क्योंकि दिन में मैंने इसे दिया था वो इसने नहीं खाया, तो मैं सोच रही हूँ इस तरीके से ये खा ले तो। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक, ब्लैक पेपर, हरा धनिया। आप चाहो तो यहाँ पे टर्मरिक भी ऐड कर सकते हो, मैंने यहाँ पे टर्मरिक ऐड नहीं किया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पनीर। अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे कुक करने के लिए रख दिया है मीडियम फ्लेम पे। अब मेरी वेजीज यहाँ पे कुक हो चुकी है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कुक्ड राइस, जो कि मैंने ऑलरेडी कुक किए हुए थे। यहाँ पे जो मैं राइस ऐड कर रही हूँ वो ऑलरेडी कुक्ड राइस है, बट मैंने थोड़ा सा उन्हें कच्चा रख लिया था जब मैंने वेजीज के साथ कुक करूँ तो वो खिच-खिच के ना हो और अच्छे बने। यहाँ पे हमारे राइस, यहाँ पर हमारे पनीर राइस बनकर रेडी है। अब मैंने इसमें वन टेबल स्पून बटर ऐड किया है, आप चाहो तो ऐड कर सकते हो वरना अवॉइड कर सकते हो। थोड़ा सा घी ऐड करने से क्या होता है, चावल टेस्टी टेस्टी लगते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे घी ऐड किया है।
अभी टाइम हो रहा है वन ओ क्लॉक और इस टाइम पे मैं इसे लंच करवा देती हूँ। मोस्ट ऑफ़ टाइम बहुत रेयर होता है कि मैं इस टाइम से लेट एंड आजकल रुद्र ने खाना खाने में बहुत नखरे कर दिए, जैसे कि मैं आपको बताती हूँ कि ये प्लेन राइस खाता है, सब्ज़ी के साथ नहीं खाएगा। अगर मैं उसमें टर्मरिक ऐड कर रही हूँ तो भी ये नहीं खाता है। तो मैंने ये अल्टरनेट निकाला है इसको राइस खिलाने का कि प्लेन राइस खा रहा है तो उसके अंदर कुछ वेजिटेबल्स मैं ऐड कर दूँ। तो ये वेजिटेबल्स के साथ अभी खा रहा है। बट यही राइस अगर मैं दाल ऐड कर देती हूँ, खिचड़ी बना के देती हूँ तो वो नहीं खाता है। एंड दाल भी वो नहीं खाता, उसे दाल बहुत कम पसंद है। जब उसका मूड होता है दाल खाने का तो ही वो दाल खाता है। देखो यहाँ पे वो कोरी रोटी खा रहा है बट दाल के साथ नहीं खा रहा है। खाना खाने के बाद मैं इसे सोने के लिए रूम में ले आती हूँ।
अब स्लीपिंग टाइम हो गया आपका। कार को सुला रहे हो पहले? टाइम हो गया आपका? कौन सा टाइम बेटा? बोल के बताओ। स्लीपिंग टाइम अब सो जाओ, मम्मा लाइट्स ऑफ़ कर रही है। लेट जाओ। कार सो के गुड नाइट बोल दो। अप्पा भी करोगे? और गुड नाइट मम्मा लाइट्स ऑफ़ कर रही है। हाँ अप्पा भी हो गए गुड नाइट भी बोल दो। जल्दी जल्दी बोल के रखो। हाँ जेबी को भी बोल दो। हाँ। पता नहीं कार है क्या है। सबको अप्पा बोलेगा, गुड नाइट बोलेगा, और गलती से कोई कार मिस हो जाए और रात को ही जग रहा हो तो उसी वक्त इसको याद आती है और चेक भी करता है कि मम्मा ने इधर उधर तो नहीं रख देना मेरी कार। एट नाइन टेन हो गई आपकी अप्पा। अब सो जाओ, मम्मा लाइट्स ऑफ़ करेगी। इसको भी करना है, कर दो। यस और मम्मा को अप्पा? अब लेट जाओ, जल्दी से लेट के बताओ मम्मा को। आईज क्लोज करके। हाँ गुड बॉय मम्मा के आईज क्लोज से गुड नाइट
दो बजे तक ये सो जाता है, जिसके चार बजे ये जगता है।
अभी ये सो रहा था तो मैंने सोचा जब तक ये जगह मैं इसके लिए इवनिंग स्नैक बना लेती हूँ, इसलिए मैंने मिल्क बॉइल्ड होने के लिए रख दिया। इस टाइम पे मैं इसे मिल्क देती हूँ और कोई भी इवनिंग स्नैक दे देती हूँ। कोई पर्टिकुलर जैसे फिक्स नहीं है कि एक ही सेम में इसे रिपीट करो। कभी सूप बना दिया, कभी मैंने मखाने दे दिए, कभी खीर दे दी, कभी ड्राई फ्रूट्स लड्डू दे दिए, कुछ भी दे देते, कभी चीला बना दिया, कभी पेटीज बना दी, इस तरीके से कोई फिक्स नहीं है। आज मैं इसके लिए बना रही हूँ कैरेमल मखाने, जिसके लिए मैंने इतने से मखाने लिए हैं थोड़े से इसके लिए। एंड अगर आपका बेबी छोटा है तो आप इसे क्या कर सकते हो, दो पीस में कट कर सकते हो। मैं अभी इसे फुल ऐसे ही दे रही हूँ, ऐसे रोस्ट करके। इसकी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ मैं किस तरीके से बनाती हूँ। ये जब तक सो रहा है तब तक बनाते हैं।
हाँ मैंने कढ़ाई के अंदर वन टेबल स्पून घी लिया है। जब घी मेल्ट हो गया तो मैंने इसमें मखाने ऐड किए हैं।
एंड आपको इसको मीडियम फ्लेम पे ही रोस्ट करना है। अगर हाई फ्लेम पे आप रोस्ट करोगे तो क्या होगा, मखाने जल जाएंगे। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टू टेबल स्पून जैगरी पाउडर। मखाने हमें बच्चों को खिलाने काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है क्योंकि इसमें होता है कैल्शियम, जो कि बच्चों की बोन्स के लिए, उनके ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जैगरी पाउडर इसमें अच्छे से मेल्ट हो जाएगा एंड हमारे जो मखाने हैं वो बनकर तैयार है, रोस्ट हो चुके हैं एंड वो कुछ इस तरीके से दिखते हैं बनने के बाद में। आप मखाने बच्चों को किसी भी फॉर्म में खिला सकते हो। अगर बच्चों को इस टाइप के मखाने मीठे वाले पसंद है तो आप उसमें जैगरी पाउडर ऐड करके बना सकते हो। नमकीन खाना पसंद करते हो उसमें नमक एंड ब्लैक पेपर ऐड कर सकते हो, या फिर आप मखाने की खीर बना सकते हो, मखाने पाउडर को दूध में ऐड करके खिला सकते हो। आप चाहो तो उसे आटे के अंदर ऐड करके खिला सकते हो, ड्राई दूध में मिला के पिला सकते हो। किसी भी फॉर्म में आप मखाने बच्चों को खिलाओ, पर मखाने बच्चों की डाइट में ज़रूर ऐड कीजिए। अगर आप लोग मेरे वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हो और आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फाइव ओ क्लॉक तक इसका मिड इवनिंग स्नैक हो चुका होता है। उसके बाद में मैं कुछ भी एक्टिविटी से ज़रूर कराती हूँ, जैसे कलर्स हो या फिर राइटिंग हो या फिर अल्फ़ाबेट्स हो, काउंटिंग हो, कुछ भी एक्टिविटी से ज़रूर करवाती हूँ उस टाइम पे। बाद में खेलता है, पहले कोई एक्टिविटी करता है, जैसे आज मैं ब्लैक बोर्ड पे इसको कुछ लिखना सिखा रही हूँ। तो इस तरीके से इसका रूटीन होता है। हर दिन कुछ ना कुछ डिफरेंट एक्टिविटीज़ की रूटीन में ऐड होती है, सेम नहीं करवाती, ये बोर हो जाता है। अभी मैंने इसे खाने के लिए कुछ मूंगफली दी है छिलके, और उनका छिलका हटा के ऊपर से, क्योंकि अगर छिलका होता है तो वो ये नहीं खाता है।
क्या है बोल के बताओ? मूंगफली।
इसको इस तरीके से साफ़ करके देती हूँ तभी ये खाता है।
क्या? आपको मूंगफली पसंद है क्या बेटा? चीजी आपकी चीनी मिली हुई इसमें।
एंड आज मैं इसके डिनर में बना रही हूँ पराठे, जिसे बनाने के लिए मैंने पालक लिया है, गोभी ली है, आलू लिया है, वन बॉइल्ड आलू, बीटरूट लिए हैं, टू लहसुन लिए, थोड़ी सी अदरक डालूंगी एंड कोरिएंडर लीव्स यानी कि धनिया। मैंने पालक को अच्छे से धो के साफ़ कर लिया और यहाँ पे मैं इस, इसे घिया किससे कस रही हूँ। इसी तरीके से मैं आलू को, गोभी को, लहसुन को, कोरिएंडर लीव्स को, सबको, बीटरूट को मैं घिस लूँगी इस तरीके से, आप देख रहे हो। या मैंने हाफ कटोरी आटा लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ गोभी, आलू, बीटरूट, पालक, कोरिएंडर लीव्स, लहसुन अदरक का पेस्ट, बीटरूट। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी सौंफ, अजवाइन, हल्दी, नमक, लाल मिर्च पाउडर बिल्कुल थोड़ा सा, ब्लैक पेपर, इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे।
एंड सबको मिला के अच्छे से हमें आटा लगाना है एंड इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना, आप बिना पानी के आटा लगाइए क्योंकि जब तक मिलाते रहिए मोस्टली वेजीज में पानी ही होता है तो आपको पानी की रिक्वायरमेंट नहीं होगी, उसी से ही आटा लग जाएगा जो वेजीज आपने ऐड की है, इसलिए पानी बिल्कुल भी मत ऐड करना वरना गीला आटा हो जाएगा। आटा लगा के मैंने इसे 10 मिनट के लिए रख दिया था कि इससे क्या होता है रोटी सॉफ्ट बनती है। तो मैंने अभी इसके लिए रोटी बना ली है। इस तरीके से बनाने से क्या होता है कि हम वेजीज बच्चों के खाने में ऐड कर देते हैं और बच्चों को पता भी नहीं चलता। अगर वो बच्चे जो वेजीज खाना पसंद नहीं करते, सब्जी खाना रोटी के साथ बिल्कुल भी पसंद नहीं है, तो आप इस तरीके से आप पराठा बना के दे सकते हो। एंड इस फॉर्म में रोटी देना भी बेस्ट होता है, प्लेन रोटी में कुछ भी नहीं होता। इस तरीके से आप रोटी को हेल्दी बना सकते हो उसमें वेजीज ऐड करके। यहाँ पे हमारा सॉफ्ट सॉफ्ट पराठा बनके तैयार है। आप चाहो तो इसके ऊपर बटर भी लगा सकते हो। मेरा बेटा को बटर पसंद नहीं, अमूल वाला नॉर्मल मक्खन ये फिर भी खा लेता है, तो मैंने यहाँ पे बटर ऐड नहीं किया है। अभी टाइम हो रहा है एट ओ क्लॉक और इस टाइम पे मैं इसको डिनर करवा देती हूँ। मैं इसे प्लेन रोटी देना कम पसंद करती हूँ। अगर प्लेन रोटी देना होता है तो मैं उसमें रागी ऐड कर देती हूँ, ओट्स पाउडर ऐड कर देती हूँ, ग्राम फ्लोर ऐड कर देती हूँ। इससे क्या होता है थोड़ा सा और हेल्दी रोटी बन जाती है। व्हीट फ्लोर में ऐसा कुछ भी नहीं होता है कि बच्चों के लिए हेल्दी हो, या फिर उसमें ड्राई फ्रूट्स पाउडर ऐड कर देती हूँ। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मुझे बताइए आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।